नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका अपने ही YouTube channel Ignou study point में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और आप सर्च कर सकते हैं Ignou Study Point के नाम से चैनल को, और जो है आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको सभी प्रकार की नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जो आपकी सबसे बड़ी समस्या, जो स्टूडेंट के दिमाग में सबसे बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर Ignou के असाइनमेंट जो हमने जमा करवाए थे, जो स्टूडेंट मार्च अप्रैल से जमा करवाते आ रहे हैं, तो उनके जो है कि रिजल्ट या उनका जो है नंबर कब अपडेट होंगे या हुए या नहीं हुए या कैसे होंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज मैं आपको इसी प्रकार के जो है डिटेल से सारी बात बताने वाला हूं कि कैसे होगा क्या नहीं होगा। तो दोस्तों, जैसे कि आपको कुछ दिन पहले जो नोटिफिकेशन आया था Ignou की तरफ से, आपको दिखा देते हैं कि जो लास्ट डेट है जो असाइनमेंट जमा करवाने की, जो लास्ट डेट है जो आपको दिखा देते हैं नोटिफिकेशन, क्या नोटिफिकेशन था उसके अंदर ये शो हुआ था दोस्तों कि with the approval of the authority of university extended the last date of submission of following जो थर्टीन जून 2021। तो दोस्तों, उसके अंदर क्या हुआ था कि जो अपडेट दिया था क्या किस किस चीज़ का, जो ऑनलाइन सबमिशन ऑफ जो है एग्जामिनेशन फ़ीस की तीस जून कर दी थी दोस्तों, और जो है online physical submission of assignment term जो जून, इसकी भी जो असाइनमेंट जो है उनके ऑनलाइन और ऑफलाइन बाय पोस्ट जो है या फिर जो है जिस भी स्टडी सेंटर के अंदर जो आप जाकर जमा करवा सकते हैं, तो उनकी जो लास्ट डेट है वो तीस जून कर दी थी दोस्तों। नेक्स्ट दो पॉइंट दिया था उसके अंदर online physical submission of project, जो पर जाकर कोई प्रोजेक्ट है या फिर डिस्टेंस है, इंटर्नशिप है, कोई जो फील्ड वर्क है एटसेट्रा, कोई भी चीज़ है दोस्तों, टर्म एंड एग्जामिनेशन कोई भी है, तो उसके जून 2021 की जो भी है उनका जो है क्या है तीस जून कर दिया दोस्तों। एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिस दिया था कि online physical resubmission of DEC project. तो दोस्तों जिनके है एनटीटी का जो डीईसी का प्रोजेक्ट है, डिप्लोमा है, जो अर्ली चाइल्ड डिप्लोमा जो है, जो उसकी जो है जिन बच्चों का जून 2020 के स्टूडेंट है और उनका जो दिसंबर जो 2020 के स्टूडेंट है, उनका जो दोस्तों क्या हुआ था कि अगर प्रोजेक्ट जमा नहीं हुआ तो वो लेट फीस जो हज़ार रुपये के साथ में जो है आप अपना जो असाइनमेंट जमा करवा सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपको लास्ट डेट तीस जून दी थी दोस्तों, आपको दिखाई दे रहा है तीस जून, तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, आपके नंबर कब अपडेट होंगे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जिस भी स्टूडेंट ने जो इस सेशन के अंदर 30 मार्च या के बाद में असाइनमेंट जमा करवाए हैं, उनके नंबर दोस्तों तब अपडेट होंगे जब जो आपको लास्ट डेट जो आपको दिखाई दे रही है तीस जून। अगर दोस्तों ये तीस जून लास्ट डेट रहती है, अगर डेट एक्सटेंड नहीं होती है, तो इन असाइनमेंट के जो लास्ट डेट है वो बंद होने के बाद में जब भी असाइनमेंट की लास्ट डेट ऑफ हो जाती है कि अब असाइनमेंट जमा हो गए हैं, उसके बाद में दोस्तों क्या रहता है कि कोई भी यूनिवर्सिटी है या फिर Ignou यूनिवर्सिटी है, ये जो क्या करेगी, जब कोई चीज़ के जो लास्ट डेट चली जाती है उसके बाद में आपके असाइनमेंट जो है वो चेक होने स्टार्ट होंगे। क्या होंगे दोस्तों, चेक होने स्टार्ट होंगे।
उसके बाद में चेक होना स्टार्ट होंगे और जो लगभग आप भी जानते हैं कि Ignou यूनिवर्सिटी के पास जो है 20 से 25 लाख स्टूडेंट जो है अब की बार एडमिशन है। तो दोस्तों जो इतने स्टूडेंट के जब असाइनमेंट चेक हो जाएंगे उसके बाद में आपको एक महीना लगभग लग जाता है इसके लिए, प्रोसेस के लिए, जो वन मंथ है जो असाइनमेंट के नंबरों के लिए। तो दोस्तों उसके जो आपके असाइनमेंट के लास्ट डेट जाने के बाद में एक मंथ उसके फिर बाद जो है लास्ट डेट जैसे तीस जून रहती है तो तीस जुलाई के बाद में है जो आपको नंबर अपडेट देखने के लिए मिल सकते हैं दोस्तों। उससे पहले आपको जो है असाइनमेंट के नंबर नहीं मिलेंगे। तो आप इसको लेकर जो निश्चित रहिए दोस्तों कि हमारे नंबर अभी तक नहीं लगे, हमें क्या करना होगा क्या नहीं करना होगा, इसके लिए आप टेंशन मत ले दोस्तों। और दोस्तों एक सवाल ये आ रहा है कि सर मैंने तो मेल कर दिए हैं या फिर मैंने बाय पोस्ट भेज दिए हैं या हमारा रिसीव नहीं हुआ, हमारा क्या स्टेट रहा। दोस्तों इससे जो है आपको कोई भी जो नॉलेज नहीं मिल सकती है, आपको इसके रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी कि हमारे जमा हो गए या नहीं हो गए। जो बाय पोस्ट भेजे हैं उसका तो आप जो है क्या है कि आप जो बाय पोस्ट से आप उसको स्लिप चेक कर सकते हैं कि वहाँ पे रिसीव हो गए या नहीं, वहाँ पे पहुँचे या नहीं। वो आपको डाकघर के द्वारा या पोस्टल एड्रेस के द्वारा जो भी आपने भेजा है उससे आपको पता चल जाएगा दोस्तों। जो ऑनलाइन सबमिट किए हैं बहुत से कम कम जो है उनका रिस्पॉन्स आता है, मेल का रिस्पॉन्स आता है कि आपके जमा हो गए हैं। वो सिर्फ रिसीव का मेल आता है जो कि ऑटोमेटिकली आ जाता है दोस्तों, या फिर गूगल फॉर्म का जो आपको सबमिशन सक्सेसफुल दिखा देगा, लेकिन उसके बाद में वो चेक हुए या नहीं हुए इसकी कोई भी जानकारी आपको नहीं मिलेगी। इसकी आपको जानकारी कब मिलेगी? इसकी जानकारी आपको तब मिलेगी या तो आपके नंबर लग जाते हैं या फिर हम आपको दिखा रहे हैं। आप अब ध्यान से देखिए दोस्तों कि आपको एक जो आपको गूगल के अंदर आपको जो डालना है, क्या डालना दोस्तों, गूगल के अंदर आपको लिखना है Ignou assignment status. आपको ये लिखना है दोस्तों Ignou assignment status. ये लिख के आपको क्या करना है, सर्च करना है, जिसके कारण आपको उसके बाद में आपको ऐसी कुछ विंडो दिखाई देगी दोस्तों। आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे कि हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में जो ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी। ऐसी विंडो ओपन होने के बाद में आपको पहला कॉलम जो दिखाई दे रहा है इंटर इनरोलमेंट नंबर, तो यहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर फिलअप करना है। नीचे दे रखा है दोस्तों इंटर प्रोग्राम कोड। तो सबसे पहले जो है हम इनरोलमेंट नंबर फिलअप कर लेते हैं। जैसे हम आपको दिखाई दे रहा है किसी स्टूडेंट का हमने जो है इनरोलमेंट नंबर यहाँ के अंदर डाल लिया है दोस्तों। और जो यहाँ पे जो भी आपका प्रोग्राम रहता है B A, B A G, B com जो भी रहता है, ये डाल के उसके बाद में आप सबमिट कर दीजिए। तो दोस्तों सबमिट करने के बाद में आप चेक कर पाएंगे कि जैसे ये देखिए उस स्टूडेंट के जो जमा हुए असाइनमेंट है उसकी जो है आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। जैसे देखिए check grade card and detail, ये तब जमा हुआ था, ये तब जमा हुआ था, ये तब जमा हुआ था। टोटली डिटेल आपको दिखाई दे रही होगी दोस्तों कि इनके असाइनमेंट जो है कब कब जमा हुए हैं। तो दोस्तों आपको जो है लगभग लास्ट डेट जाने के एक मंथ बाद में जो आप यहाँ पे स्टेटस चेक कर सकते हैं।
दूसरा दोस्तों, ये कौन से कौन से स्टूडेंट चेक कर सकते हैं स्टेटस? कोई भी स्टूडेंट जिसने असाइनमेंट जमा करवा दिए हैं आज से पहले, जो है मतलब जो मार्च से पहले, अप्रैल से पहले जिन भी स्टूडेंट ने जमा करवाए थे दिसंबर सेशन वालों ने, तो वो अपना स्टेटस यहाँ पे चेक कर सकते हैं। दोस्तों कुछ स्टूडेंट को यहाँ पे जो है कंप्लीट मिलेगा कि आपका असाइनमेंट जमा हो चुका चुका है, कुछ का यहाँ पर दिखाएगा इन प्रोसेसिंग। तो दोस्तों जिन भी बच्चे का इन प्रोसेसिंग दिखाई देता है उनका मतलब है कि उनका असाइनमेंट तो रिसीव हो गया है, वो चेक के लिए डाला गया है और जो है उनको क्या किया जाएगा, थोड़े दिनों में उसके नंबर अपडेट कर दिए जाएंगे। दोस्तों आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा दोस्तों कि जो है इनके प्रोसेस हो चुका है, किन किन सब्जेक्ट के लग चुके हैं। दूसरा दोस्तों, अब सबसे बड़ी समस्या रहती है कि सर हमें कैसा पता चले कि हमारे नंबर कितने आए हैं या प्रोजेक्ट में पास है या फेल है, तो उसके बारे में मैं आपको डिटेल से अभी बताएंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या सर्च करना है, यहाँ पे लिखना है दोस्तों IGNOU G R A D E grade card status, ये लिख के आप सर्च कीजिए दोस्तों, आपको पहला कॉलम दिखाई देगा कुछ इस तरह से जो है IGNOU ग्रेड कार्ड स्टेटस। तो दोस्तों इसको आपको क्लिक कर लेना है। इसको आप क्लिक करने के बाद में जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है उसके अंदर आपको प्रोग्राम क्लिक कर लेना है। दोस्तों जो भी आपका प्रोग्राम रहता है उसे आप क्लिक कर लीजिए। शायद बी ए जी प्रोग्राम का दिखाई दे रहा है सिर्फ दोस्तों, तो इसके अंदर ये शायद जो रोल नंबर मेरे पास है ये उठाए ना उठाए। तो दोस्तों ये बी ए जी प्रोग्राम का है यहाँ के अंदर। तो आपको यहाँ के अंदर क्या दोस्तों ये सर्च करना है और उसके अंदर जो प्रोग्राम, जो भी आपका प्रोग्राम रहता है उसका आप जो स्टेटस डाल के वो देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसके अंदर जो आप स्टेटस डालेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, हम आपको बता रहे हैं, वेट कीजिए थोड़ा सा। तो दोस्तों जब वो उसके अंदर डालेंगे तो आपको कुछ ऐसा जो है जो ओपन होगा ऐसे आपको शो करेगा दोस्तों। तो ऐसा शो करेगा, इसके देखने के बाद में आपको दिखाई दे रहे हैं कि आपको नंबर कहाँ पे देखने हैं। तो दोस्तों आपको नंबर दिखाई दे रहे होंगे, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जो इस साइड में आपके ऊपर लिख रखा होगा A double S G N assignment, और ये है दोस्तों थ्योरी। तो दोस्तों थ्योरी और असाइनमेंट के नंबर अलग-अलग दे रखे हैं दोस्तों। ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं ये असाइनमेंट के नंबर हैं, ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं ये जो आपने थ्योरी जो एग्जाम देते हैं उसके नंबर हैं। तो दोस्तों जिस भी असाइनमेंट के अंदर, जिस भी असाइनमेंट के अंदर दोस्तों आपके जो हैं 35 नंबर से कम है दोस्तों, पासिंग मार्क होते हैं 35 नंबर, और इसके अंदर भी जो पासिंग मार्क्स रहते हैं वो 35 नंबर रहते हैं। तो दोस्तों जिस भी सब्जेक्ट के अंदर आपके नंबर 35 से कम रहेंगे, अगर वो उसकी अगर वो असाइनमेंट के अंदर आपके 35 नंबर से कम रहते हैं तो आप सिर्फ असाइनमेंट के अंदर फेल हैं। अगर आप थ्योरी के अंदर आपके नंबर कम रहते हैं जिस भी सब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे, तो आप थ्योरी के अंदर फेल हैं। या आप ध्यान में रखिए दोस्तों, कभी भी ये ना सोचें कि हम थ्योरी के अंदर फेल हो गए हैं, मतलब इसके अंदर नंबर कम आए हैं, तो आपको नोट कंप्लीट दिखाएगा। अगर इसके अंदर भी नंबर कम होंगे थ्योरी के अंदर तो भी आपको नोट कंप्लीट दिखाएगा यहाँ पे, जो है अगर इसके अंदर भी नंबर कम होंगे तो आपको क्या दिखाएगा, नोट कंप्लीट। तो आपको सिर्फ वही चीज़ दोबारा से देनी है। अगर आपका असाइनमेंट के अंदर 35 से कम है तो दोस्तों आपको असाइनमेंट सिर्फ दोबारा जमा करवाना है, और अगर आपके पेपरों के अंदर जो आपके कम है तो सिर्फ आपको पेपरों के अंदर जो है दोबारा से जमा करवाना है। दोस्तों अब लगते हाथ आपको एक क्वेश्चन और बता देता हूँ मैं आपको कि जिस भी स्टूडेंट का अभी तक जो आप देख लीजिए, जो जिस भी स्टूडेंट का जो असाइनमेंट का अपडेट हो गया है दिसंबर सेशन वालों के कुछ स्टूडेंट के रहते हैं, अगर उनके 35 से नंबर कम है दोस्तों तो उनके पास अभी भी मौका है। 35 से नंबर अगर कम है तो उसके अभी भी मौका है। उनको क्या करना है कि 30 जो जून से पहले पहले आप ऑनलाइन असाइनमेंट या ऑफलाइन या बाय पोस्ट या जैसे भी आपके स्टडी सेंटर के अंदर आपके रिसीव हो रहे हैं आप दोबारा से जमा करवा दीजिए। जिस भी के अंदर अगर नंबर नहीं लगे हैं तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है, उनका अपडेट हो जाएगा। जिनके नंबर 2, 4, 5, 10 या जितने भी अगर 35 से कम लगे हैं तो वो जमा करवा दीजिए। दूसरा दोस्तों उन्हीं स्टूडेंट के लिए जिनका अभी तक जो है रिजल्ट पेंडिंग है, जो रिजल्ट अभी तक पेंडिंग चल रहा है दोस्तों, जो है कुछ का आ गया कुछ का नहीं, अगर किसी स्टूडेंट का जितने भी सब्जेक्ट के अंदर रिजल्ट आ चुका है और दोस्तों उनके अगर 35 से नंबर कम है, तो उन्होंने जो फरवरी मार्च के अंदर एग्ज़ाम दिए थे उनके 35 से नंबर कम है, तो दोस्तों वो भी जो है अपने एग्ज़ाम फ़ीस भर लें और जो है जो अभी एग्ज़ाम होंगे जो जून सेशन वालों के उनके साथ में जो उनका कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम हो जाएगा। अगर प्रमोट रहते हैं तो प्रमोट भी हो जाओ। तो दोस्तों कैसे लगी हमारी ये जानकारी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई भी समस्या है तो आप कमेंट करें, अन्यथा आप अगर आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप ये नंबर नोट कर लीजिए, triple nine two nine three one one zero nine. आप इस पर मुझे व्हाट्सएप कीजिए और अपना क्वेश्चन डालिए। दोस्तों इनरोलमेंट नंबर और प्रोग्राम कोड आप साथ में ज़रूर डाल दीजिए ताकि मैं आपकी डिटेल चेक करके आपको अच्छे से जानकारी दे सकूं। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी ये वीडियो, आपके लिए यूजफुल रही या नहीं रही, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपका दोस्त डॉक्टर संदीप वर्मा आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।